हेलो गाइस वेलकम बाग टू न्य वीडियो फ्रेंड्स आप भी अपने फेस्बुक पर इस्टोरी अपलोड करते होगे तो आप भी देखते होंगे कि उसका क्वैल्टी बहुत ज़्यादा लो हो जाता है ऐसे में जो भी लो क्वैल्टी बहुत सारे हमारे फ्रेंड्स देखते हैं तो उनको बहुत ज़्यादा लो क्वैल्टी देखने को मिलता है तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले कि आप अपने इस्टोरी को हाई क्वैल्टी में कैसे सेट कर सकते हो ताकि जो भी लोग आपके इस्टोरी को देखे तो वहाँ पर वह बहुत ही अच्छा क्वाल्टी में देखने को मिले इस वीडियो में आपको लाज तक बने रहना है वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सस्क्राइब कर लेना चलिए आज का वीडियो ही स्टाट करते है नीचे की साड एक setting का option मिलेगा, इस setting बाले option पर आपको enter हो जाना है, और यहाँ पर हम चले जाएंगे, तो यहाँ पर आपको बहुत सारे option देखने को मिलेंगे, तो आपको scroll down करना है, और यहाँ पर नीचे की तरफ आपको एक option मिलेगा, आपको एक option दिखरा होगा photo quality, इस photo quality वाले option पर आपको enter हो जाना है यहाँ पर हम चले जाते हो तो यहाँ पर आप देख सकतो ऊपर की साथ आपको एक data saver mode दिख रहा होगा तो friends आप जो गलती करते हो यहाँ पर यह करते हो कि यहाँ पर data saver mode आप देख सकतो इसको आपको कभी भी enable करके नहीं रखना है जब भी अगर आप इसको enable कर देते हो तो आपका जो भी photos का quality है उसको low कर देता है अपने आप ही Facebook आपको जो भी photos होंगे वीडियो से होंगे उसके quality को low कर देगा तो आपको कभी भी इसको on नहीं करना है, इसको पहले ही आपको off कर देना है, इसको आप off कर देते हो, तो आप नीचे की साथ देख सकते हो, यहाँ पर एक photo quality का option मिलता है high, medium and low, तो आप क्या गलती करते हो, यहाँ पर low वाले option पर आप पहले से ही set कर रखते हो, या फिर by default high quality में आपको देखनी को मिलेंगे, और आपके जितने भी friends होंगे, आपके stories को view करेंगे तो यहाँ पर आपका, जो भी post होगा story होगा, वहाँ पर high quality में देखनी को मिलेंगे, इस तरह से आपके इन setting को कर लेंगे अपने पॉन में द्वाब का जो भी फेस्बुक का क्वालिटी था वहां पर हाई हो जाने पहले हो तो अगर वीडियो पसंद देख लेक्ट कर दिए हो चैनल पर निए हो तो चैनल को सिस्क्राब कर लिजेगा चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में